हदीष है कि दूआ तकदीर को बदल सकती है बहुत आसान टॉपिक है आप लोग सिंपल टॉपिक याद करो देखो इजी इस टॉपिक है क्या होता है तक्दीर दो टाइप की तकदीर है एक है तकदीर मौल्लक जिसे थैंगिंग तकदीर बूलते हैं मिसाल के त़र पर सारे फैसले नाजल होते हैं कि अि पाता है पाता हो प्ट शेम्रे कि अब भी सब आलाई नहीं है तो आने वाले साल के सहस인 नाजल होते हैं कि यह जो है यह तकदीर है यह हैंगिंग प्पड़िए और एक तढ़ीर वो है जो लोह महफूज में है जो में जो तकदीर जो तकदीर यह दोनें वर comments क्या है देखिए हम जो दौदा पंड़ते और उसके नहीं है जो कुनोद पंड़ते और उसके नहीं है वाकिना शर्र माः चदाईत आ ला जो तूने शर्र हमाई मुकदर किया है उस शर के उस शर से हमें बचा दे erzählt जो तकदीर में है में भाईों कुरान औ वो भी होती तो क्या होता जो नहीं हुई वो अगर होती तो क्या होता एक आदमी एक मोड पर आकर उसने गुना का रास्ता ले लिया अगर नहीं लेता तो क्या होता वो मोड पर आकर उसने दुआ कर लिया अगर वो दुआ नहीं करता तो क्या होता तो अल्ला के इल्म में सब क आने वाले साल में क्या होने वाला है रिस कितना मिलने वाला है वो रिस बढ़ सकता है आपको कई हदीसे मिलेगी इसमिसाल के तो है दूआ से चेंज होती है उसी तरह सही बुखारी की हदीस है जो पसंद करता है कि उसका माल में अदाफा हो तुम मेंसे कोई अगर पसंद कर रहा है अगर तुम्हें अच्छा लगता है कि माल बढ़े अगर तुम्हें अगर तुम्हें पसंद है कि माल बढ़ जाए या उम्र बढ़ जाए फल्यसिल रहीमहू उसे चाहिए कि रिष्टेदारी अच्छी रखे सभी बुखारी की चुनलो में भाइए आप मैंसे जो लोगों को अच्छा लगता है कि आपकी जितनी भी रिस्क मिलना आने वाले साल में या आपका माल जो आना आपके पास वो बढ़ जाए तो रिश्टेदारी अच्छी रखो अब एक आदमी उसको आने वाले साल में एक ल मिलना था एक लाट लेक्न वह पांच लाट अड़ भे लेकिन अल्ला को मालूम है कि अगर वह यह नहीं करता तो क्या होता समझें आता तो अल्ला का علा हम परफैक्ट है लेकिन अधरी में टालुक से जो जो बदलने के तलुक से सारी चीजशे हैं वह मौवलक है हाँ लोहे महفوظ में जो है जो पचास हजार साल पहले आसमान और जमीन के बनने के पचास हजार साल पहले से है वो तक्दीर फिक्स्टे को बदलती है